हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज बनाने वाले हैं सेपू की सब्जी यानी सोआ की सब्जी। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। यहाँ मैंने दो स्पून ऑयल ले लिया है। यहीं पे पाँच से छः लहसुन की कलियाँ बारीक बारीक टुकड़े कर लिए हैं। यहीं पे हमने तीन से चार हरी मिर्च है उसे भी काट के डाल दिया है। एक बारीक कटा हुआ प्याज। इन सारी चीज़ों को डाल के अच्छे से कर लेंगे फ्राई। गैस को रखेंगे मीडियम फ्लेम पर। बहुत ज़्यादा हमें प्याज को ब्राउन नहीं करना है, लाइटली हमें इसे फ्राई करके लेना है। तो यहाँ पे हमने सेपू को अच्छी तरीके से काट के दो से तीन पानी धो लिया है। इसे सोआ भी बोलते हैं, महाराष्ट्र में इसे सेपू बोलते हैं। सारी सब्जी को हम कढ़ाई में डाल देंगे। यहीं पे हमने लिया है मूंग दाल। दो स्पून मूंग दाल हमने दो घंटे तक भिगो कर रख लिया था। नमक अपने स्वाद के अनुसार। सेपू की सब्जी बनाना बहुत ही आसान है और बहुत कम समय में बन जाती है। सारी चीज़ों को डाल के अच्छे से कर लेंगे मिक्स और गैस को रखेंगे लो फ्लेम पर। तो सब्जी को हमने यहाँ पर अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे ढककर पकाएंगे। करीबन मैं यहाँ पे चार से पाँच मिनट तक इसे ढककर पकाऊंगी। तो चलिए चार से पाँच मिनट हो गए हैं, एक बार चेक कर लेते हैं। तो सब्जी अभी हमारी नहीं पकी है, इसे एक से दो मिनट के लिए और हम पकाएंगे। इसे ढककर ही पकाना है, बहुत जल्दी सब्जी पक जाती है, बिल्कुल समय नहीं लगता इसमें। तो चलिए देखते हैं। तो यहाँ हमारी सेपू की सब्जी अच्छी तरीके से पक चुकी है, आप लोग देख सकते हैं। अब हम कर देंगे गैस को बंद।
हरी सब्जी सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, तो हरी सब्जी जब भी सर्दियों का मौसम आए हरी सब्जी ज़रूर खाएं। तो यहाँ हमारी सब्जी बनकर रेडी है। आप लोग भी इस रेसिपी को ज़रूर बनाइए। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही में बेल आइकन को क्लिक करना।